हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रज़िया, आप सभी का स्वागत है Cook With Razia पर। आज मैं आप सबकी रिक्वेस्ट पे लाई हूँ तीन ऐसी recipe जिसे आप OTG में बना सकते हो। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स थे कि मैडम OTG में बनाना सिखाएँ, तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे बेकरी जैसी जीरा बिस्किट, मैंगो पाउंड केक और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी paneer tikka. तो सबसे पहले हम बनाना सीखेंगे बेकरी जैसी बिल्कुल खास्ता क्रिस्पी ज़ीरा बिस्किट। सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे 60 ग्राम अनसॉल्टेड बटर। आप चाहो तो सॉल्टेड बटर का भी यूज़ कर सकते हो। साथ ही हम इसमें डालेंगे 50 ग्राम पिसा हुआ चीनी। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे इस तरह से घोल के डालना है ताकि इसमें कोई भी दाने ना रहें और ये आसानी से बैटर में मिक्स हो जाए। तो अब हम इन तीनों को डाल के अच्छी तरह से मिक्स करना है, बीट करना है जब तक कि ये पूरी तरह से क्रीमी ना हो जाए। Cookies बनाने के लिए ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। इसे आप जितनी अच्छी तरह से बीट करोगे, जितना इसका टेक्सचर क्रीमी और सिल्की होगा, आपका Cookies उतना अच्छा बनेगा। तो ये आप देख सकते हो इसका टेक्सचर बिल्कुल मक्खन जैसा सिल्की हो चुका है। तो अब हम बीटर को साइड पे रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे वनीला एसेंस हाफ टी स्पून। साथ ही हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर, एक चुटकी डालेंगे इसमें बेकिंग पाउडर और साथ ही एक टेबलस्पून ज़ीरा ली हूँ और इसका थोड़ा सा इसमें डाल रही हूँ और बाकी का बचा हुआ थोड़ा सा बचा के रख रही हूँ ऊपर से डालने के लिए। और इसमें जाएगा 100 ग्राम मैदा, कप में नापोगे तो एक कप से थोड़ा ये कम है। और अब हम इन सभी चीज़ों को डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे एक डो की शक्ल में लेके आएंगे। इसे हमने बहुत ज़्यादा गूँथना नहीं है, जस्ट इसे हमने मिक्स करना है कि ताकि सभी चीज़ें आपस में मिक्स होके एक डो की शक्ल में आ जाएं। तो ये आप देख सकते हो इसका टेक्सचर बिल्कुल ये एक डो की शक्ल में आ गया है। इसे मैं एक बटर पेपर के ऊपर निकाल ली हूँ और ये आप देख सकते हो बटर पेपर को मैं इस तरह से रख रही हूँ ताकि दोनों तरफ बटर पेपर रहे, ताकि हमें रोल करने में आसानी हो। तो अब मैं इसे हाफ इंच की मोटाई पे, यानी कि हाफ इंच की थिकनेस पे इसे मैं इस तरह से बेल लूँगी। तो ये आप देख सकते हो इसका थिकनेस मैंने इसे कितना मोटा रखा हुआ है। और अब मैं इसके ऊपर बाकी का जो बचा हुआ ज़ीरा है इसे मैं इस तरह से स्प्रिंकल करूँगी और इस तरह से फिर से बटर पेपर लगा के हल्का सा इसे मैं प्रेस कर लूँगी ताकि ज़ीरा जो है वो अच्छी तरह से चिपक जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे एक स्क्वायर साइज़ का कुकी कटर ली हूँ, तो इससे मैं इस तरह से कट कर रही हूँ। आपके पास जिस भी साइज़, जिस भी शेप का कुकी कटर हो वो आप ले सकते हो, या फिर सिंपल आप चाहो तो चाकू की मदद से भी काट सकते हो। तो ये आप देखो इस तरह से मैंने कट कर लिया है। और ये जो बाकी का जो साइड पे छोटा-छोटा टुकड़ा बचा है ना, इसे आपको फेंकना नहीं है। इसका आप दोबारा से फिर से डो बना के आप इस तरह से स्क्वायर शेप में काट सकते हो। तो ये आप देखो इस तरह से हमने स्क्वायर शेप में इसे कट कर लिया है।
ये आप देख सकते हो इसकी थिकनेस बिल्कुल परफेक्ट है और इतने ही थिकनेस आपको इसे रखना है। ज़्यादा पतला रखोगे तो पापड़ जैसा हो जाएगा और ज़्यादा मोटा रखोगे तो सही से बेक नहीं होगा। हाफ़ इंच सही रहता है। तो अब मैंने इसे इस तरह से बेकिंग ट्रे में डाल लिया है और अब मैं इसे बेक करूँगी OTG में। OTG में बेक करने के लिए सबसे पहले हम ऊपर और नीचे दोनों वाले कॉयल को ऑन करेंगे और साथ ही हम यहाँ पे टेम्परेचर देंगे। टेम्परेचर यहाँ पे 180 आपको देना है। तो यहाँ पे ये आप देखो इस तरह से नॉब को घुमा के आपको टेम्परेचर एडजस्ट कर लेना है और साथ ही हम यहाँ पे टाइमर देंगे। टाइमर यहाँ पे 10 मिनट लगाएँगे प्रीहीट होने के लिए। तो सबसे पहले हम इस अवन को प्रीहीट कर लेंगे, उसके बाद फिर हम इसे बेक करेंगे। बेक करने के लिए इस तरह से जो Cookies वाला ट्रे है इसे इस तरह से मिडिल रैक में रखें और अब हम अवन को बंद कर देंगे और यहाँ पे टाइमर हम 15 से 20 मिनट देंगे। Cookies को बेक होने के लिए तकरीबन 15 से 20 मिनट का टाइम लगता है। 15 से 20 मिनट के अंदर ही आपकी Cookies बेक हो जाती है। तो ये आप देख सकते हो कितना अच्छा से कलर इसमें उभर के आया है। एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, जब भी आप Cookies कट करो हमेशा एक ही साइज़ में कट होना चाहिए और एक ही थिकनेस में कट होना चाहिए। उससे क्या होगा कि ये सभी का सभी कलर एक जैसा आएगा और सभी के सभी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से पके हुए होंगे। तो ये आप देख सकते हो इसका फाइनल लुक कितना गज़ब का आया है और क्रिस्पीनेस तो माशाअल्लाह बहुत ही ज़्यादा है इसकी। ये आप देख सकते हो मैं यहाँ पे आपको एक तोड़ के भी दिखाई हूँ और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। ज़रूर से इस recipe को ट्राई करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये recipe कैसी लगी। अब हमारी अगली recipe है रेस्टोरेंट जैसी paneer tikka. इसके लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे आधा कप गाढ़ी वाली दही। साथ ही हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। और साथ ही हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला, आधी छोटी चम्मच अजवाइन। यहाँ पे साबुत अजवाइन ले रही हूँ। इसे इस तरह से अपने हाथ से मसल के डालें, इससे टेस्ट इन्हेंस होता है। साथ ही इसमें आधी छोटी चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी। इसे भी इस तरह से मसल के डालें, इससे भी टेस्ट बहुत इन्हेंस होता है। साथ ही इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून नींबू का रस, तीन छोटे चम्मच सरसों का तेल, दो छोटा चम्मच बेसन। अब हम इन सभी चीज़ों को डाल के इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
ये आप देख सकते हो इसका एकदम स्मूथ, एकदम सिल्की सा बैटर बन के तैयार हो जाता है। बस ध्यान देना है कि बैटर जो है वो आपका एकदम थिक हो, एकदम गाढ़ी हो, पतला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज़ का शिमला मिर्च, इसे इस तरह से हमने क्यूब्स के फॉर्म में काटा है। एक बड़ा साइज़ का प्याज, इसे भी हमने इस तरह से क्यूब्स के फॉर्म में काटा है। और यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है, इसे भी हमने इस तरह से क्यूब के फॉर्म में काट लिया है। अब हमने इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 200 ग्राम पनीर। पनीर को भी हमने इस तरह से बड़े बड़े क्यूब्स के फॉर्म में काट लिया है। पनीर सब्जियों को मिला लेने के बाद ही ऐड करें, वरना पनीर टूटने लगेगा। तो लास्ट में हमने पनीर डालना है और उसके बाद बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरह से मिलाते हुआ इसे मिक्स कर लेना है। ये आप देखो पनीर जो है वो अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, मसाला जो है वो ऊपर अच्छी तरह से कोट हो चुका है। अब हम इसे ढक के कम से कम दो घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ेंगे। आप चाहो तो इसे आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हो, लेकिन इसे जितना देर मैरिनेट करोगे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ेगा और साथ ही ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनेगा। इसके अंदर अंदर तक मसाले घुस जाएँगे। तो ये आपके ऊपर है, आप चाहो तो आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हो या फिर आपके पास टाइम है तो आप इसे दो घंटे के लिए ज़रूर से मैरिनेट करना। और अब मैं यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे हाथ में कुछ बारबेक्यू स्टिक्स हैं, इनका मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे मैंने आधे घंटे पहले पानी में भिगो के रखा था। इससे क्या होगा कि बेक करते टाइम हमारे स्टिक जो है वो जलेंगे नहीं। अब हम इन स्टिक्स के अंदर इस तरह से पनीर सब्जियों को अरेंज करते जाएँगे। आप अपने हिसाब से ऑर्डर लगा सकते हो, सब्ज़ी चाहो तो आगे पीछे अपने हिसाब से आप कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो एक एक करके इस तरह से हमने टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, पनीर इन सबको इस तरह से अरेंज कर लेना है। और अब मैं यहाँ पे एक बेकिंग ट्रे ले रही हूँ और इसके ऊपर इस तरह से बटर पेपर लगा ली हूँ। बटर पेपर लगाने से क्या होगा कि ये जो है इसके जो मसाले हैं वो ट्रे में चिपकेंगे नहीं और आसानी से निकल जाएँगे। आप चाहो तो बटर पेपर के बिना भी आप लगा सकते हो। और बाकी के जो मसाले हैं उसे भी इस तरह से हम टिक्के के ऊपर लगा लेंगे ताकि कोई भी चीज़ें वेस्ट ना हो। तो अब हम इन टिक्कों को बेक करेंगे OTG में। तो OTG में टिक्कों को बेक करने के लिए सबसे पहले ऊपर और नीचे का कॉयल ऑन करेंगे। टेम्परेचर हम थर्टी डिग्री लगाएँगे और 10 मिनट इसे हम प्री हीट होने के लिए छोड़ देंगे। तो प्री हीट हो जाने के बाद अब हम इसे इस तरह से मिडिल वाले रैक में इस ट्रे को हम रख देंगे और इसे हम ढक के 15 से 20 मिनट के लिए पकाने के लिए छोड़ देंगे। तो 15 से 20 मिनट के अंदर हमारा जो टिक्का है वो पक के रेडी हो जाएगा। तो ये आप देखो कितनी अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आ रही है और इसका कलर भी आप देख सकते हो, माशाल्लाह बहुत अच्छा से उभर के आया है। खाने में तो ये माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और जूसी बनता है। तो ये आप देखो, ये इसका यही कलर है। अगर आपको इसे और थोड़ा सा डार्क कलर करना है तो आप क्या करोगे, इसे थोड़ा सा ऊपर की कॉयल में रख के आप सिर्फ ऊपर वाला जो कॉयल है वो आप ऑन कर लोगे, उससे इसका कलर और भी ज़्यादा डार्क हो जाएगा। तो वो मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ, तो वो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर दी हूँ, तो प्लीज़ आप वो स्टेप ज़रूर से कर लेना। और सर्व करने से पहले इसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस और चाट मसाला छिड़क के आप इसे सर्व करें गर्मा गर्म।
बहुत ही मज़े की बनी है दोस्तों, खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा जूसी है। ज़रूर से इस recipe को ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये recipe कैसी लगी। अब हमारी अगली recipe है मैंगो पाउंड केक। इसके लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे हाफ़ कप शुगर, साथ ही हम इसमें डालेंगे हंड्रेड ग्राम सॉल्टेड बटर। आप चाहो तो अनसॉल्टेड भी ले सकते हो। अब हम इन दोनों चीज़ों को डाल के अच्छी तरह से बीट करेंगे जब तक कि शुगर अच्छी तरह से इसमें घुल जाए और एकदम ये सिल्की सा बैटर बन जाए। ये आप देख सकते हो, ये हल्का सा सिल्की टेक्सचर आ चुका है। उसके बाद मैं इसमें एक एक करके तीन अंडे इसमें शामिल कर रही हूँ। उसके बाद फिर से मैं इसे चार से पाँच मिनट तक बीट करूँगी ताकि अंडे, बटर और शुगर ये तीनों चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, चीनी के जो दाने हैं वो एकदम घुल जाएं, तब तक हमने इसे बीट करना है। उसके बाद हम एक छन्नी लेंगे, इसमें डालेंगे एक कप मैदा, साथ ही इसमें डालेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। इन दोनों को डाल के इसे हमने अच्छी तरह से छान लेना है। और अब हम इसे कट एंड फोल्ड मेथड से इस तरह से इसे मिक्स करेंगे ताकि मैदा और ये बैटर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ध्यान रखिएगा कि इसमें कोई भी लम्स यानी कि कोई भी गांठें इसमें ना हो, उस तरह से आपने इसे मिलाना है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक बड़ा सा आम, जिसे हमने इस तरह से क्यूब्स के फॉर्म में काट लिया है। और आम डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से बैटर में मिक्स करेंगे। ये आप देख सकते हो, इसे बिल्कुल हल्के हाथों से आपने मिलाना है। तो अब ये हमारा बैटर बन के तैयार है। अब मैं यहाँ पे इस तरह का एक रेक्टेंगुलर टिन ली हूँ और इसे चारों तरफ से मैंने बटर लगा के ग्रीस कर लिया है और नीचे एक बटर पेपर लगा के चिपका ली हूँ ताकि केक बनने के बाद वो तली में ना चिपके। उसके बाद ये हमारा तैयार किया हुआ जो बैटर है इसे मैं अंदर डाल रही हूँ। और अब एक स्पैचुला की मदद से इसे इस तरह से फैला लें ताकि ऊपर उबड़ खाबड़ ना रहे, एकदम ये ऊपर का सरफेस प्लेन हो जाए। उसके बाद इस तरह के कुछ सीड्स आते हैं, ये मैं ऊपर डेकोरेशन और टेस्ट के लिए डाल रही हूँ। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप चाहो तो ये डाल सकते हो, नहीं तो आप सिंपली आप इसमें टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हो, या फिर कुछ ना मिले सिर्फ और सिर्फ आप इसे ऐसे भी बना सकते हो। तो ये मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा डेकोरेशन कर लिया है। अब हम अवन को प्रीहीट करेंगे। बैटर बनाने से पहले आप अवन को प्रीहीट कर लें। तो यहाँ पे टेम्परेचर जो है मैंने 180 डिग्री रखा हुआ है और इसे बॉटम लाइन पे रख के 10 मिनट के लिए मैंने इसे प्रीहीट होने के लिए छोड़ दिया था। तो अवन जो है वो हमारा पहले ही गर्म हो चुका है और अब हम इसमें हमारा तैयार किया हुआ केक का टिन डालेंगे और यहाँ पे इसे 40 टू 45 मिनट लगेगा बेक होने के लिए, क्योंकि पाउंड केक है तो बेकिंग टाइमिंग थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे 40 से 45 मिनट इसे हम देंगे बेक होने के लिए। तो ये आप देखिए तकरीबन 45 मिनट के बाद ये हमारा केक बन के तैयार है। इसका ये आप लुक देख सकते हो, कितना अच्छा सा गोल्डन कलर इसमें उभर के आया है।
और काफ़ी ज़्यादा ये सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। ये आप देखो, मैं आपको निकाल के दिखाना चाहूँगी इसका टेक्सचर।
ये आप देखो कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट स्पॉन्जी बना है। खाने में तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। यहाँ पे देखो एक पीस आपको कट करके दिखा रही हूँ। अंदर से भी देखो कितनी अच्छी तरह से ये बेक हुआ है। साइड में कलर भी बहुत अच्छा है और खाने में दोस्तों ये बहुत ही लाजवाब है। ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।
फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।